आप देख रहे हैं रफ्तार न्यूज चैनल, सबसे तेज सबसे आगे बाहरी दिल्ली का नरेला बना अवैध कॉलोनियों का हब। बीते दो साल में नरेला में काटी गई है सबसे ज़्यादा अवैध कॉलोनी। अवैध कॉलोनी काटने में नरेला बना नंबर वन। नरेला में पुलिस और प्रशासन का हाथ भूमाफिया के साथ पिछले दो साल में जितनी अवैध कॉलोनी नरेला क्षेत्र में काटी गई है, इतनी दिल्ली के किसी भी क्षेत्र में नहीं काटी गई है। बात साफ नजर आ रही है कि प्रशासन का भूमाफियाओं के साथ, जिसे ये लोग धड़ल्ले से कॉलोनियां काट रहे हैं, क्योंकि एसडीएम, पटवारी, थाना एसएचओ या फिर निगम प्रशासन, इन सब की मिली भगत के बिना कॉलोनी तो बहुत दूर की बात है, कोई एक प्लॉट तक नहीं काट सकता। क्योंकि जिस थाना क्षेत्र में कॉलोनी काटी जाती है, सबसे पहले एसएचओ को पता चलता है। मगर क्या कारण है कि जैसे ही अवैध कॉलोनी काटी जाती है, पुलिस और प्रशासन दोनों ही अपनी आंख बंद कर लेते हैं। पुलिस के साथ तहसीलदार, पटवारी को भी इस बात की जानकारी होती है कि उनके क्षेत्र में किस जगह कॉलोनी काटी जा रही है। मगर समझ नहीं आता इन सब की क्या मजबूरी या निजी स्वार्थ है जिसके चलते ये सभी अपनी आंख और कान बंद कर लेते हैं। क्योंकि भूमाफियाओं को पता है यहाँ देश का संविधान या कानून काम नहीं करता, बस एक ही कानून काम करता है, पैसा, जिसके आगे सभी नियम कानून नतमस्तक है। बात करें नरेला क्षेत्र की तो यहाँ new Sanot colony, Ghogha मोड़, पेट्रोल पंप के पीछे विशाल इंक्लेव, स्वतंत्र नगर पार्ट टू, स्वतंत्र नगर part three, Gonda road, Bankaner गांव, मनीरपुर रोड, लामपुर गांव से लामपुर बॉर्डर तक, Safiabad road, Saboli road, Singh बो सिंघु बॉर्डर रोड, नरेला का ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जहां पिछले दो सालों में अवैध कॉलोनियां नहीं काटी गई हो। आखिर क्यों? क्या पुलिस प्रशासन सब देखते हुए भी जानबूझकर अनजान बन रहा है? क्या भूमाफियाओं ने सबकी आंखों पर लालच और भ्रष्टाचार की पट्टी बांध रखी थी? ये एक बड़ा सवाल है। पुलिस और प्रशासन ने भूमाफियाओं के खिलाफ कोई भी कार्रवाई क्यों नहीं की? क्यों नियम और कानून की धज्जियां उड़ाई गई? इस भ्रष्टाचार में कौन-कौन शामिल है, इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए।
हम आपको बताते चलें, जिस तरीके से नरेला में अवैध कॉलोनियों का भंडार खड़ा हुआ है, या ये कहा जाए कि हब बनाया हुआ है, इससे साफ तौर से जाहिर हो रहा है कि चाहे निगम प्रशासन हो, शासन प्रशासन बिल्कुल चुप्पी साधे हुए। ये आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ शासन प्रशासन चुप्पी साधे हुए है और कॉलोनियां कटती हुई, मकान बनते हुए आपको नजर आ जाएंगे। जिस तरीके से दिल्ली में ये धड़ेले से कार्य चल रहा है, यहाँ पर शासन प्रशासन ने चुप्पी साधे हुए है। क्या माना जाए, क्या भूमाफियाओं के हौसले इतने बुलंद हैं कि वो सरकार की मंशा को भी नहीं देख पा रहे कि जो अवैध कॉलोनियां जिस तरीके से तैयार हो रही हैं, नरेला का कोई भी क्षेत्र, कोई भी एरिया ऐसा नहीं बचा हुआ जिसके अंदर ये कॉलोनियां नहीं कट रही हों। आप खुद वीडियो में देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस तरीके से नरेला में अवैध कॉलोनियों का हब बनता हुआ जा रहा है और शासन प्रशासन बिल्कुल चुप्पी साधे हुए है, कोई कुछ बोलने को या सुनने को तैयार नज़र नहीं आ रहा है। आप खुद देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भूमाफियाओं का सर्किल कितना बड़ा है और किस तरीके से लोग उनसे खौफ खाते हैं। आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए और देख लीजिए वीडियो में कि किस तरीके से भूमाफियाओं के हौसलों को दाद देनी पड़ेगी कि शासन प्रशासन भी इनके सामने नतमस्तक दिखाई दे रहा है। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में देखिए, आगे भी हम आपको इस तरीके की रिपोर्ट से अवगत कराते रहेंगे, हर क्षेत्र के हिसाब से बताते रहेंगे कि किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अवैध कॉलोनियों का कारोबार चल रहा है। फिलहाल तो नरेला में सबसे ज़्यादा अवैध कॉलोनियों का कारोबार लगातार धड़ल्ले से चल रहा है, जहां पर शासन प्रशासन बिल्कुल चुप नजर आ रहे हैं, जिसमें लेके चाहे पटवारी हो चाहे निगम हो, बिल्कुल आंखों पे पट्टी बांधकर खड़े हुए नजर आ रहे हैं। आप खुद वीडियो में देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना लंबा चौड़ा एरिया नरेला का कोई क्षेत्र ऐसा बचा हुआ नहीं है जो इन भूमाफियाओं से बचा हुआ हो। ये सारा एग्रीकल्चर लैंड है जिसमें ये बिल्डिंगें खड़ी हुई आपको नजर आ जाएंगी। फिलहाल इतना ही, आगे बने रहिए हमारे साथ और रफ्तार न्यूज़ चैनल की ताज़ा तरीन खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हर खबर आप तक पहुंचती रहे। हम आपको ऐसी खबरों से रूबरू कराते रहेंगे।